चलिए बढ़ते आगे रुख करते कुछ और खबरों का CBI रेट पर दिल्ली के डिप्टी सियम मनीश सोधिया की प्रेस कॉन्फरेंस के बाद केंद्रिय मंत्री अनुराक ठाकुर ने पलडवार किया उन्होंने का कि CBI ने भले ही शराब नीती के तायद ब्रेस्टाचार के मामले में मनीश सोधिया को आरोपी बनाया हो लेकिन इस घोटाले के मुख साजिश करता सियम अरविंद केजरिवाल है उन्होंने का कि हम अरविंद केजरिवाल को चुनौती देते हैं कि वो 24 घंटे में मीडिया के सामने आएं और इस मामले में जवाब दें शराब के घोटाले की बू देश और दुनिया तक पहुंची है शराब घोटाले के आरोपी नंबर वन मनीश सिसोधिया जी लेकिन किंग पिन है अरविंद केजरिवाल जी आखिरकार अगर आपकी शराब नीती ठीक थी तो वापिस क्यों ली क्या ऐसी मजबूरी थी आपकी हालत तो ऐसी थी कि चोर को दाड़ी में तिनका दिखा तो उसने बचने के लिए दाड़ी मुंडवा दी तो मनीश सुषोदिया और अरविंद केजरिवाल जी ने भी शराब नीती में भ्रचाचार दिखा तो नीती वापिस ले ली मेरा सवाल इनसे ये है कि मनीश सुषोदिया जी बताएं कि मैनुफेक्चरिंग कमपनियों को रिटेल में ठेके की अगर अनुमती नहीं होती थी तो आपने क्यों दी काटल कमपनियों को शिराब बेचने की ठेका क्यों दिया अगर दिया तो क्यों आप ये भी बताएं कि खाओ गली और इंडो स्पिरिट जैसी ब्लैक लिस्टिट कमपनियों को क्या आपने ठेका दिया या नहीं एक सवाल मेरा और भी है कि 25 अक्टूबर को जब दिल्ली के ही एक्साइज डिपार्टमेंट ने ब्लैक लिस्टिट कमपनियों को और बाकी कमपनियों को नोटिस दिया था तो इस पर अरविंद केजरिवाल जी और मनीश जोदिया जी ने क्या कारवाई की आमाद्मी पार्टी की सरकार ने क्या कारवाई की जिस तरह से इनके वरिष्ट नेता नहीं ये कहा कि हमें कोविड से लिना देना नहीं अरे भाई कोविड में तो आपने कुछ किया इनी दिल्ली में देश में हाग कारमची दिल्ली के कारण देखने को मिला कि इनके निता ने कहा कोविड से हमें लिना देना नहीं तो भाई शिराब वालों से क्या लिना देना था आपका ये तो बता दो